ब्रिसबरासी लाब के घर में गोचर कर रहा चंद्रमा आर्थिक लाब देगा और जीवन साथी से बिशे सहयोगवी दिलाएगा आज संतान से मित्रवत ब्योहार रखिएगा और पीले चावल का यदिदान कर पाएं तो दिन बहुत बहतर होगा आज सफलता का मीटर 80% सेहत का मीटर 65% और सम्मंद का मीटर 75% अंक देता है कन्यारासी मन की चन्चलता के कारण आज काम में आपका मन नहीं लगेगा परिवार के पूरे सहयोग के साथ आर्थिक लाब की इस्थिती जरूर बन लेगा आज अनावस्यक तर्क कुतर्क से बचियेगा गरीबों में आज अन्न का दान करिये दिन बड़ा ही सुखद बीतेगा आज सफलता का मीटर 70% सेहत का मीटर 65% और सम्मंद का मीटर 65% अंक देता है मकरासी आज के दिन अपनी भावनाओं पर बिसेश नियंतर रखना होगा अन्यथा आप ही के लोग आपका दुरूपयोग कर सकते हैं आर्थिक लाब के यद्देपी अच्छे संकेत हैं लेकिन साथ काम करने वालों पर बिसेश द्यान लखेगा आज भागवान विश्रू को पड़ाम करके घर से बाहर निकलिये निश्चित रूप से दिन सुखद होगा सफलता का मीटर आज 80% सेहत का मीटर 70% और संबंद का मीटर 75% अंक देरा मकरासी धान के लिए किया गया प्रयासाज सार्थक होता हुआ दिखता है घर पर किसी प्रेमी ब्यक्ति के आने से मन पुर्णत आनंदित रहेगा आज भोजन पर विशेश नियंत्रन रखियेगा और समय पर करियेगा माता पिता एवं गुरू का आसिरवाद घर से निकलते समय अवस्ते लिएगा आज सफलता का मीटर 65% सेहत का मीटर 70% और संबंद का मीटर 75% अंक देता अचारी जी नोकरी पेशा लोग अपने प्रमोशन को लेकर बहुत चिंतित रहते हैं परिशान रहते हैं आपसे ये भी जाना चाहेंगे क्या इलाईची के उपाय से प्रमोशन की भी संभावना होती है अवस नोकरी में प्रमोशन अधिक कठिन परिश्रम के बाद भी यदि नहीं मिला या नोकरी में बार-बार समस्या आ रही है आप कारे तो कर रहे हैं लेकिन उसका स्रे नहीं मिला है कोई भी समस्या कोई भी बादा प्रमोशन में यदि आ रही है तो आप उपाय नोट करिए सुक्रवार के दिन चार हरी इलाइची कपड़े में बाद कर माता लक्षमी को अरफित करने के पस्चार हरिंग स्रिंग क्लिंग मंत्र का 108 बार जब करिए पिर से मंत्र सुनिए हिरिंग स्रिंग क्लिंग मंत्र का 108 बार जब करिए तथा हरे कपड़े में इलाइची को बाद लिए और तकिये के नीचे रख दीजिए तथा सुबह इलाइची किसी को दान दीजिए लगातार छे सुक्रवार यह उपाय करने के बाद आपके प्रमोशन की संभावना निश्चिती ही समाथ तो हो जाएगी